Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे BETNESOL INJECTION के बारे में और साथ ही जानेंगे कि उसको प्रेगनेंसी के दौरान क्यों यूज़ किया जाता है। तो गर्भावस्था के दौरान BETNESOL INJECTION को कब और क्यों लगाया जाता है उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में। तो सीखते हैं डिटेल में बेटनेसोल के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए STUDY MATERIAL TEST SERIES साथों साथ disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप पर सीखे दवाइयों के बेसिक यूज के बारे में, dose, side effect, warning and contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks के ऐप ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब समझते हैं BETNESOL INJECTION के बारे में। तो BETNESOL INJECTION के अंदर जो मेडिकेशन है वो है Betamethasone है, कि जो एक स्टेरॉइडल anti-inflammatory drug है और ये बहुत सारे अलग अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। तो बेटनेसोल एक स्टेरॉइडल ड्रग है कि जिसके अंदर जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड क्लास का ये मेडिकेशन कहा जाता है। तो बेटनेसोल जो है उसका ब्रांड नेम है और सॉल्ट कंपोजिशन इसके अंदर है वो है Betamethasone और ग्लैक्सो स्मिथलाइन फार्मास्यूटिकल उसके मेन मैन्युफैक्चर के, जिसको शॉर्ट में हम जीएसके कहते हैं, और जीएसके एक ब्रिटिश मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी की जिसका हेडक्वार्टर्स इंग्लैंड के अंदर है। तो यहाँ पे इंजेक्शन के लेबल के अंदर देखो तो लिखा है कि ईच एम एल के अगर एक एम एल जितना मेडिकेशन किसी पेशेंट को डिलीवर किया जाता है तो उसके अंदर चार मिलीग्राम जितना Betamethasone उसके अंदर प्रेजेंट होता है और, और फिनॉल होता है उसके अंदर 0.5% एज अ प्रिजर्वेटिव। तो ये होगा इंजेक्शन का कंपोजिशन और ख़ासकर ये इंजेक्शन जो है वो इंट्रामस्कुलर रूट से जो है वो लगाया जाता है पेशेंट को। तो अब बात आती है कि प्रेगनेंसी के दौरान BETNESOL INJECTION को क्यों लगाया जाता है, तो वो आप समझिए यहाँ पे अच्छे से। तो जब हाई रिस्क होता है प्री टर्म बर्थ का, जिसका मतलब है पूर्व प्रसव की स्थिति, और वो एक रिस्क में है कि जो नॉर्मल हम समझते हैं कि जो पूरा प्रेगनेंसी का जो पीरियड होता है तो वो होता है टोटल 40 वीक का। पर अगर प्री टर्म, प्री टर्म मतलब कि ऐसी कंडीशन कि अगर 32 से लेकर 35 वीक्स के प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा है कि प्री टर्म बर्थ हो सकता है बेबी का, और ऐसे कंडीशन में कई बार ऐसा होता है कि जो बच्चे के जो लंग्स होते हैं उसके फेफड़े जो होते हैं वो अच्छे से डेवलप नहीं हुए होते हैं। साथों साथ जब आप सोनोग्राफी वगैरह करवाते हैं, अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाते हैं या फिर थ्री डी अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाते हैं और उस वक्त चेक करते हैं तो पता चलता है कि कई बार बच्चे का वेट भी कम होता है, एज वेल एज उसके जो लंग्स होते हैं वो डेवलप नहीं होते। साथों साथ कई बार हार्ट अच्छे से डेवलप नहीं हुआ होता, लंग्स मतलब कि उसके फेफड़े और ब्रेन भी अच्छे से वो समय में डेवलप नहीं हुए होते कि जो 32 से लेकर 35 वीक का प्रेगनेंसी का जो पीरियड, अगर उस समय में अगर बेबी बर्थ होता है तो ये कुछ कुछ कॉम्प्लिकेशन हो सकते। तो अगर आपके गायनेकोलॉजिस्ट को ऐसा लगता है कि बेबी का जो है वो बर्थ प्री टर्म हो सकता है, पूर्व प्रसव की स्थिति है, तो उस वक्त वो ये इंजेक्शन लगाते हैं कि जिससे बेबी के लंग्स वगैरह जो है वो अच्छे से डेवलप हो। कई बार ऐसा भी होता है कि जो मेम्ब्रेन जो होता है वो रप्चर हो जाता है कि यहाँ पे आप देखो कि प्लेसेंटा आप यहाँ पे देख सकते हैं, फिर अम्बेलिकल कॉर्ड यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बेबी के आसपास ये ये वाला अम्बेलिकल कॉर्ड है, ये वाला फीटस देख सकते हैं और अंदर जो होता है वो एमनियोटिक फ्लूइड होता है और ये एमनियोटिक सेक और उसके आसपास रहा एक मेम्ब्रेन। तो कई बार क्या होता है कि कुछ रीजंस के कारण ये मेम्ब्रेन भी जो है वो कई बार रप्चर हो जाता है कि जिसके कारण अंदर जो है वो जो हम नॉर्मल लैंग्वेज में कहते हैं कि जो पानी कम हो जाना, तो ऐसी कंडीशन में कई बार बेबी जो है वो अंदर अच्छे से डेवलप नहीं हो पाता और जब ऐसे कंडीशन होते हैं तो अगर पहले से आपके गायनोकोलॉजिस्ट ऐसे अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये प्रॉब्लम शायद हो सकती है, तो उस वक्त वो 32 से लेकर 35 वीक्स के जो प्रेगनेंसी के दौरान BETNESOL INJECTION को जो वो प्रिस्क्राइब करते हैं कि जिससे बेबी के लंग अच्छे से डेवलप हो सके, उसके ब्रेन का अच्छे से डेवलपमेंट हो और उसका हार्ट जो है वो अच्छे से डेवलप हो पाए। तो ये इंजेक्शन को प्रॉपर ऐसे कंडीशन में लगाया जाता है कि जब रिस्क है प्री टर्म लेबर का और बच्चे के लंग्स जो है वो अच्छे से डेवलप नहीं हुए, बट ओनली सिर्फ ऐसी कंडीशन की जहाँ पे आप अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट वगैरह करवाते हैं और ऐसा पता चलता है कि बेबी की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रही तो ही ये इंजेक्शन को जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है, वरना अगर बेबी की ग्रोथ अच्छी है, कोई भी कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, तो उस वक्त ये इंजेक्शन को लगाने की ज़रूरत नहीं रहती। तो बात यह है कि अगर आपका बेनिफिट्स ज़्यादा है रिस्क के कंपेयर में और ऐसी कंडीशन है कि जहाँ पे बेबी को बचाना ज़रूरी है, तो ऐसी कंडीशन में BETNESOL INJECTION को जो है वो लगाया जाता है। तो ये खास पॉइंट आप समझिए कि जो रिस्क होता है एक प्री टर्म बेबी का और प्री टर्म लेबर का, तो उसको जो है वो रिड्यूस करने के लिए ये इंजेक्शन खासकर यूज़ किया जाता है। और वो अब अंदाजित हम देखें तो 12 मिलीग्राम जितना बेटनेसोल जो है वो एज अ आइडियल डोजेस जो है वो लगाया जाता है कि दो इंजेक्शन जो है वो लगाए जाते हैं खासकर इसके, और अबाउट 12 मिलीग्राम जितना बेटनेसोल जो है वो एज अ आइडियल डोज के तौर पे प्रेगनेंसी के दौरान जो है वो लगाया जाता है। तो कुछ और डिटेल समझे बेटनेसोल के कि प्रेगनेंसी के अलावा भी उसके क्या यूज़ हो सकते हैं। तो ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन है खासकर कि जो एक स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन कही जाती है और एक ऐसी पावरफुल मेडिकेशन है कि दूसरे भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस के अंदर ये मेडिकेशन को जो है वो यूज़ किया जाती है। तो स्पेशली जो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होती है, सूजन होती है, तो ऐसे कंडीशन को ठीक करने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए बेटनेसोल यूज़ किया जाता है। तो एलर्जी में भी ये यूज़ किया जाता है। अगर किसी को ब्रीथिंग प्रॉब्लम है तो भी दिया जाता है। आर्थराइटिस में यूज़ किया जाता है, रूमेटिक प्रॉब्लम्स में, फिर बहुत सारे स्किन डिसीजेज में भी बेटनेसोल लगाया जाता है। सीवियर एलर्जिक रिएक्शन, किसी को अस्थमा है, सीओपीडी का जो प्रॉब्लम होता है, ब्रेन के अंदर सूजन हो रही है, स्वेलिंग हो रही है, या फिर आपकी आंखों के अंदर पेन हो रहा है किसी भी सर्जरी के बाद, तो ये सभी मेडिकल कंडीशंस में बेटनेसोल यूज़ किया जाता है। फिर जो एलर्जिक रिएक्शन होती है, dermatological reactions, endocrine disorders, gastro intestinal disease, haematological मतलब कि आपके ब्लड के रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, नियोप्लास्टिक डिसीज़ वगैरह है, फिर नर्वस सिस्टम से जुड़ी बीमारियां होती है, ऑप्थाल्मिक डिसीजेज, रीनल डिसीज मतलब कि जो किडनी के रिलेटेड होती है, फिर हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के से जुड़ी बीमारियां, रूमेटॉइड डिसऑर्डर्स, तो बहुत सारे ऐसे नंबर ऑफ मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर BETNESOL INJECTION को यूज़ किया जाता है। उसकी प्राइस हम देखें लेटेस्ट, तो आखिरी जो नाइन अगस्त के आसपास की हम प्राइस देखें तो वो थी रुपीज़ फाइव रुपीज़ कि अगर ये आप ये एक इंजेक्शन परचेस करते हैं सिर्फ एक ही ये वाला, तो उसकी प्राइस रहेगी फाइव रुपीज़। और अगर आप आठ इंजेक्शन लेते हैं तो वो फोर्टी रुपीज़ के प्राइस में जो है वो अवेलेबल होते हैं। तो काफ़ी अफोर्डेबल इंजेक्शन है। बाकी हम उसके डोज की बात करें तो four M G per M L solution रहता है इंजेक्शन के अंदर कि अगर ये एक एम एल जितना पेशेंट को इंट्रामस्कुलरली इंजेक्ट किया जाता है तो फोर मिलीग्राम जितनी ड्रग उसके बॉडी के अंदर जो है वो इंजेक्ट होगी। फिर एडल्ट डोज की हम बात करें तो चार से लेकर ट्वेंटी मिलीग्राम जितना Betamethasone जो है वो एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है और वो भी प्रॉपर स्लो आईवी इन्फ्यूज़न से दिया जाएगा, या फिर हाफ से लेकर वन मिनट के टाइम में अगर आप आप देते हैं तो इस तरह से प्रॉपर स्लोली ये इंजेक्शन दिया जाता है। और इंट्रामस्कुलर रूट से भी ये इंजेक्शन जो है वो दिया जाता है और, और रिपीटेड कर सकते हैं आप तीन से चार टाइम ये डोज को ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर। तो ये खास समझिए कि चार से लेकर ट्वेंटी मिलीग्राम जितना डोज पर डे आप जो इसका दे सकते हैं। तो मतलब वन एम एल से लेकर पाँच एम एल तक ये मेडिकेशन जो है वो इंजेक्ट कर सकते हैं पेशेंट को। बाकी हम बात करें उसके पीडियाट्रिक डोज की, तो पीडियाट्रिक्स के लिए आ, सिर्फ और सिर्फ वन मिलीग्राम मतलब कि पॉइंट ट्वेंटी फाइव एम एल जितना इंजेक्ट किया जाता है। फिर एक से लेकर पाँच साल की एज है बच्चे की तो, तो दो मिलीग्राम जितना मतलब कि पॉइंट पचास एम एल जितना मेडिकेशन आप उसको दे सकते हैं। अगर वन ईयर तक की एज है तो वन मिलीग्राम मतलब कि पॉइंट ट्वेंटी फाइव एम एल। छः से लेकर बारह साल की एज है बच्चे की तो उस वक्त आप चार मिलीग्राम जितना उसको पर डे वो दे सकते हैं कि अराउंड वन एम एल। तो और ये डोज जो है वो आप रिपीट कर सकते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर तीन से लेकर चार टाइम।
तो प्रॉपर पेशेंट की कंडीशंस के अकॉर्डिंग टू ये डोज जो वो दिया जाता है कि मिनिमम आप और वन एम एल या फिर पॉइंट ट्वेंटी फाइव एम एल बच्चे के एज के अकॉर्डिंग टू कि जो यहाँ पे डिस्क्राइब है उसके अकॉर्डिंग टू दे सकते हैं। बाकी उसके मैकेनिज्म की बात करें तो ये क्या करते हैं कि जो पेन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल मेडिएटर्स होते हैं, सूजन के लिए जो रिलेटेड मेडिएटर्स होते हैं, उनको ब्लॉक करके ये अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। तो स्पेशली जो सूजन के मेडिएटर्स या फिर जो इन्फ्लेमेशन के जो मेडिएटर्स कहे जाते हैं उनको ब्लॉक करके BETNESOL INJECTION जो है वो अपना काम करता है। बाकी उसके कुछ साइड इफेक्ट्स देखें तो जब किसी को ये इंजेक्शन लगाया जाता है तो इंजेक्शन साइट पे रिएक्शंस आ सकती है, जैसे कि इंजेक्शन साइट पे पेन हो सकता है, स्वेलिंग, रेडनेस जैसा हो सकता है, इंसोमनिया मतलब कि आपको रात को लेट तक नींद नहीं आएगी, वर्टिगो मतलब कि चक्कर आ सकते हैं, वेट गेन मतलब कि आपका वजन बढ़ सकता है ये इंजेक्शन लेने के बाद, स्किन हीलिंग जो है वो इम्पेयर हो सकती है, मतलब कि जो कई बार जो हमारे हीलिंग की प्रोसेस होती है, घाव जो सूख जाते हैं वो प्रोसेस होती है तो वो डिले हो सकती है। डिप्रेशन में कुछ पेशेंट जाते हैं, हाइपरटेंशन मतलब कि उनका ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन मतलब कि ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो सकता है, ये एक साइड इफेक्ट डेवलप होती है। इंक्रीज एपेटाइट मतलब कि ये इंजेक्शन आपको समझो कि रेगुलर लगाए जाते हैं तो आपकी भूख जो है वो बढ़ेगी, इंक्रीज एपेटाइट जो कहा जाता है। इलेक्ट्रोलाइट आपके बॉडी में इम्बैलेंस हो जाएगा, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होते हैं, एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ होती है, फिर ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज हो सकता है, बोन या फिर मसल या फिर जॉइंट पेन होता है, gastrointestinal disorder as well as skin के रिलेटेड बीमारियां हो सकती है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करें तो प्रेगनेंसी के दौरान दूसरे ट्राइमेस्टर में अनसेफ है कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो कहा जाता है और सेकंड ट्राइमेस्टर, तो उसमें ये इंजेक्शन को यूज़ नहीं करते। और थर्ड ट्राइमेस्टर में भी अगर आप यूज़ करते हैं तो जैसे मैंने आपको आगे समझा कि रिस्क के कंपेयर में बेनिफिट ज़्यादा है कि आपके रिस्क जो है वो कम है और बेनिफिट्स जो है वो आपको ज़्यादा मिल रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में BETNESOL INJECTION को प्रेगनेंसी में लगाया जाता है कि ऐसी कंडीशन की जहाँ पे प्रीटर्म, प्रीटर्म बर्थ का कि मतलब कि पूर्व प्रसव की स्थिति में ही प्रेगनेंसी में यूज़ करते हैं। फिर किडनी डिसीज़ के जो पेशेंट होते हैं कि जिनको किडनी रिलेटेड बीमारियां हैं उनको भी प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ ये इंजेक्शन लगाया जाता है। फिर अगर किसी को एलर्जी हो जाती है Betamethasone से तो भी ये इंजेक्शन नहीं लगाते। फिर और टीबी इनएक्टिव है या फिर उसका ट्रीटमेंट अभी चल रहा है या फिर प्रॉपर ट्रीट नहीं हुआ है टीबी, एक्टिव कंडीशन है टीबी की, तो भी ये इंजेक्शन ना यूज़ करें।
हर्पिस सिम्प्लेक्स का इन्फेक्शन मतलब कि वायरल इन्फेक्शन है हर्पिस का, तो भी ये इंजेक्शन आप यूज़ ना करें। और इन्फेक्शन है ड्यू टू द फंगस, कि फंगस के कारण, फूक के कारण इन्फेक्शन में यूज़ नहीं किया जाता। जो हर्पिस हो जाते हैं उसमें भी यूज़ नहीं किया जाता। और थायराइड हार्मोन आपके बहुत ही लो है तो ऐसे कंडीशन में भी BETNESOL INJECTION को नहीं लगाते। तो ये थी डिटेल जानकारी बेटनेसोल के। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की ऐप पर डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS और सीखिए दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में और डिसीज एंड मेडिसिन के बारे में। व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर 9016312020 पे आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.